हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel R P public school Jogither Sibiganj Bareilly में। देखिए, आज हम फिर मिले हैं इस वीडियो में और एक नई एक्सरसाइज लेकर के। बहुत ही बेहतरीन एक्सरसाइज है आपके लिए, इसमें प्रश्न धुआंधार है। आप ये समझ लीजिए कि बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से। जैसा कि आप हमारी वीडियो देख रहे होंगे, आपके लिए ऐसा कंटेंट मिल रहा है कि जो, जो कि शायद यूट्यूब पे बहुत ही कम मिलता है। तो इस हिसाब से आप समझिए कि हम कितनी तरीके से आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और आप हमारे वीडियो को लगातार देख भी रहे होंगे और कितना कितना बढ़िया कंटेंट हम आपके लिए प्रोवाइड करा रहे हैं इस चैनल के माध्यम से। और अब हम आपके लिए लेकर आए हैं एक्सरसाइज 5.3 समांतर श्रेणी का ही, ठीक है, चैप्टर हमारा चल रहा है समांतर श्रेणी, और इसमें हमने बहुत सारे प्रश्न आपको बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न कराए हैं। और आप ये ध्यान रखिए कि मैथ कितनी इंपॉर्टेंट है हमारे जीवन में भी। दैनिक जीवन में हम बहुत सारी क्रियाओं को करते हैं जो कि हमें मैथ की जरूरत पड़ती है, तो इस हिसाब से हम प्रश्नों को करते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से। तो प्रश्न हमारा पहला है और 5.3 का प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न है, एक चतुर्भुज के कोण समांतर श्रेणी में है। एक चतुर्भुज है, यहां से प्रश्न को लिखते हैं, एक चतुर्भुज है, चतुर्भुज मतलब चार भुजाओं वाला, और उसके जो जिनका सर्वांतर डी है यानी समांतर श्रेणी में इसके कोण, इसके जो कोण है वो समांतर श्रेणी में है, समांतर श्रेणी में है, श्रेणी में है, ठीक है, समांतर श्रेणी में इसके कोण है। तो हमने मान लिया, माना कोण, माना कोण ए बी सी डी है, ठीक है, माना कोण ए बी सी डी है। अब हम क्या करेंगे, इन कोणों को जो समांतर श्रेणी में लिया गया है, तो समांतर श्रेणी में अगर लिया गया और ये चार कोण हैं, तो इनको लेने के लिए जो तरीका है वो क्या है, चार संख्याओं को अगर हम समांतर श्रेणी में लेंगे तो चार संख्याएं, चार संख्याएं अगर समांतर श्रेणी में लेंगे क्या लेंगे, ए माइनस थ्री डी और ए माइनस डी और ए प्लस डी और ए प्लस थ्री डी, ये चार संख्याएं हम लेते हैं। ये मान के चलिए आपको ये रट लेना है। अगर चार संख्याएं लेनी है तो A minus three D, A minus D, A plus D, A plus three D, ये लेनी है। अगर आप तीन संख्याएं लेते हो, सपोज आप तीन संख्या लेते हो, तीन संख्या जानते हो क्या लोगे, ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी, ये तीन संख्या लेते हैं भाई मेरे। अगर चार संख्या लेनी है तो ये लेनी पड़ेगी। क्लियर है बात, क्लियर है। अब चारों संख्याएं हमने ले ली, कोण ले लिए और कोण का मान सर्वांतर डी दिया गया है आपके लिए 10 डिग्री। डी का मान कितना दिया गया है, 10 डिग्री मान दिया गया है डी का।
तो डी का मान जब 10 डिग्री दिया गया है तो इस हिसाब से यहाँ पर रख देंगे, यहाँ पर रखेंगे, लेकिन आप जानते हो चारों कोणों का मान कितना होता है 360 डिग्री। तो हम लिखेंगे चारों कोणों का मान, चारों कोणों का मान 360 डिग्री होता है। तो इस हिसाब से हमारे पास angle A plus angle B plus angle C plus angle D बराबर में 360, ये हो गया। इस हिसाब से हम सब में डी का मान रख देंगे, लेकिन बाद में रखेंगे। तो हम इस हिसाब से एक एंगल मान लेने A plus A minus three D, A minus three D, फिर प्लस ए माइनस डी, फिर प्लस ए प्लस डी, फिर plus A plus three D बराबर में 360 डिग्री, ये हो गया। अब यहां पर आप देखिए ये ए एक दो तीन चार, चार ए तो ऐसे ही हो गया। अब ये देखिए ध्यान से डी का मान देखिए आप, ये प्लस माइनस का डी, ये प्लस का डी, तो इस डी से ये डी कैंसिल, यहां थ्री डी और यहां भी थ्री डी, थ्री डी या थ्री डी कैंसिल, इस हिसाब से थ्री डी कैंसिल, ठीक है। तो यहां पर आपके लिए क्या हो जाएगा, यहां पर आप देखेंगे ए का मान, ये ए है ए और एक दो तीन चार ए हो गया और थ्री डी से थ्री डी कैंसिल हो गया और इस हिसाब से डी से डी कैंसिल हो गया, अब कोई नंबर नहीं बचा, बराबर में 360 डिग्री, ये हो गया। अब क्या करेंगे तो यहां पर ए बराबर हो जाएगा 360 डिग्री और बटे में चार आ गया, चार नवा छत्तीस, यानी ए का मान हमारे पास आ गया 90 डिग्री। ए का मान कितना आ गया 90 डिग्री। अगर ए का मान 90 डिग्री आ गया है तो इस हिसाब से हम कोण भी निकाल सकते हैं, कोण सभी के सभी निकाल लेंगे भाई मेरे, तो निकाल लेते हैं, बहुत बढ़िया, देखो निकालो, आ जाओ। यहां पर ए का मान 90 डिग्री है, पहला हमारा कोण है ए माइनस थ्री डी, यानी ए का मान 90 माइनस तीन गुणे डी का मान है 10 डिग्री, तो 90 माइनस तीन हो जाएगा दस तीन तीस, यानी हो गया आपके लिए 60 डिग्री। इसी तरीके से दूसरा निकालिए, ए माइनस डी की दिया गया, ए ए का मतलब 90 माइनस डी का मतलब यहाँ पर पांच नहीं दस, दस डिग्री, नौ में से नब्बे में से दस गया तो 80 डिग्री आ गया, दूसरा कोण आपका 80 डिग्री आ गया। इसी हिसाब से तीसरा कोण निकालेंगे तो ए प्लस डी है, तो ए प्लस डी यानी ए का मान हमारे पास है 90 डिग्री और प्लस डी का मान हमारे पास 10 डिग्री यानी 100 डिग्री आ गया। और इस हिसाब से अगला है ए प्लस थ्री डी, तो ए का मान है 90 degree plus three into D का मान है 10 डिग्री, तो ये हो जाएगा 90 डिग्री प्लस दस तिया तीस डिग्री, तो नौ तीन बारह, एक सौ बीस डिग्री। तो ये हमारे देखिए यहाँ पर चारों कोण आ गए हैं। एंगल ए का मान जो आया है वो 60 डिग्री आया है, एंगल बी का मान आया है वो 80 डिग्री आया है, और एंगल सी का मान आया है वो आपके लिए यहाँ पर एक जो है 100 डिग्री आया है।
और एक डी का मान 120 डिग्री आया। कुल मिलाकर के तीनों कोण हमारे पास आ चुके हैं। तो आप देख सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था जो कि हमने आपके लिए करा दिया है। और अब हम जो है शुरू करेंगे प्रश्न दूसरा। दूसरा प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से है और इसको करेंगे अब हम दूसरा प्रश्न। तो यहां पर दूसरा प्रश्न देखिए कराते हैं। क्या है दूसरा प्रश्न बच्चों, सुनो। चार पद समांतर श्रेणी में है, यदि इन पदों का योग 50 है तथा सबसे बड़ा पद सबसे छोटे पद का चार गुना है तो इन पदों के मानों की गणना कीजिए। इस बात को आपको प्रूफ करना है, मैंने मान निकालना है। तो दूसरा है चार समांतर श्रेणी में पद है तो हम समांतर श्रेणी के चार पद लेंगे। समांतर श्रेणी के चार पद के चार पद, तो चार पद भैया हम लेंगे इस हिसाब से ए माइनस थ्री डी, फिर ए माइनस डी, फिर ए प्लस डी और फिर ए प्लस थ्री डी। ये चार पद हमने ले लिए, ये चार पद हमने ले लिए। और चार पद ले लिए हैं तो हमें यहां पर इनके पदों का योग 50 दिया गया है। इस हिसाब से A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D बराबर में 50। देखिए डी से डी कट जाएगा, थ्री डी से थ्री डी कट जाएगा, तो एक दो तीन चार, चार ए बराबर हो गया पचास। तो ए बराबर हो जाएगा पचास बटे चार, दो दूनी चार, दो से पच्चीस बार में ए कट जाएगा, यानी ए का मान आ गया पच्चीस बटा दो। अब ए का मान पच्चीस बटा दो आ गया है और ये रिलेशन कह रहे हैं कि सबसे बड़ा पद सबसे छोटे पद का चार गुना है। तो सबसे बड़ा पद हमारे पास क्या है, सबसे बड़ा जो पद है वो है ए प्लस थ्री डी, यानी ए प्लस थ्री डी जो है सबसे बड़ा पद है। फिर कह रहे हैं सबसे छोटे पद का चार गुना है, सबसे छोटा पद जो है वो कौन सा होगा, तो यहां पर आप देख सकते हैं ये वाला, ये सबसे छोटा पद होगा, ये वाला ए माइनस डी। आप एंगल के हिसाब से देख सकते हैं ए माइनस डी अगर हमने निकाला था, अभी यहां पर जो है हमने ए माइनस डी निकाला था ये वाला, तो ये 80 आया है ना। ये एंगल ए का मान कितना था, ए माइनस थ्री डी था, यानी इस हिसाब से यहां पर कितना आया हमारे पास 60 आया, ठीक है, ये 60 आया। अब एंगल आप देखो, एंगल ए का मान हमारे पास आया 60 डिग्री और इस हिसाब से ये 60 डिग्री पहला आया और दूसरा आया हमारे पास ए माइनस डी अस्सी डिग्री और तीसरा हमारे पास आया जो है वो आया आपके लिए 100 डिग्री, यानी सबसे छोटा एंगल ए वाला है, यानी ए माइनस डी जो है दूसरा एंगल है। तो यहां पर आप मान के चलेंगे पहला 60 डिग्री आया, यानी छोटा डिग्री यहां पर तो ए माइनस थ्री डी आया, तो ए माइनस थ्री डी होगा, ए माइनस थ्री डी छोटा पद होगा, तो हम इसका मान लेंगे इसका जो है वो चार गुना है, तो इसका मतलब चार गुणे तीन माइनस A minus three D ये हो जाएगा। तो इसको सॉल्व कर लेंगे हम यहाँ पर ए प्लस थ्री डी बराबर में चार ए माइनस चार तीन बारह डी। ए का मान रख दीजिए पच्चीस बटे दो तो पच्चीस बटे दो प्लस थ्री डी बराबर में फोर इंटू ए का मान पच्चीस बटा दो माइनस बारह डी, ये आ गया। अब इसको और सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिए, तो हम इसको सॉल्व करेंगे स्टेप बाय स्टेप। देखिए बच्चों, वहां से ही स्टेप को लेते हैं, ये लिखा है पच्चीस बटा दो और प्लस थ्री डी बराबर में लिखा है चार गुणा पच्चीस बटा दो और माइनस का बारह डी, ये लिखा हुआ है समीकरण में। तो पच्चीस बटा दो ये लिखा है, पच्चीस को सौ, सौ बटा दो हो गया, इधर आ जाएगा माइनस का सौ बटा दो बराबर में माइनस का बारह डी और ये तीन डी उधर चला जाएगा, माइनस का तीन डी हो जाएगा। दो एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा पच्चीस माइनस सौ बराबर में बारह और तीन पंद्रह डी हो जाएगा, माइनस का पंद्रह डी। इस हिसाब से सौ में से पच्चीस चला जाएगा यहाँ पर आपके लिए, तो पचहत्तर बचेगा और बटे में माइनस दो बचेगा यहाँ पर और बराबर में माइनस का पंद्रह डी। तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, यानी पचहत्तर बटा दो बराबर पंद्रह डी और डी बराबर आ जाएगा यहाँ पर पचहत्तर बटे में दो बटे में पंद्रह बटे में एक, तो पचहत्तर बटे दो गुणे एक बटे पंद्रह, पंद्रह पना पचहत्तर। इस हिसाब से डी का मान जो आ गया है वो पांच बटा दो आ गया। अब डी का मान पांच बटा दो आ गया तो इस हिसाब से हम संख्याएं भी निकाल सकते हैं। देखिए ध्यान से संख्या निकाल लेंगे तो क्या हो जाएंगे संख्याएं, हम आपके लिए बताते हैं। ए का मान हमारे पास जो आया है वो आया पच्चीस बटे दो और माइनस थ्री इंटू डी का मान आया पांच बटे दो। तो इस हिसाब से पच्चीस बटा दो माइनस पांच तिया पंद्रह, पंद्रह बटे दो यानी दो एलसीएम आ गया, पच्चीस माइनस पंद्रह यहाँ पर हो गया दस बटे दो, दो पंचे दस, यानी पहली संख्या आ गई हमारे पास पांच, पहली संख्या पांच आ गई। इस हिसाब से दूसरी संख्या निकाल लेंगे ए माइनस डी, यानी पच्चीस बटे दो माइनस पांच बटे दो, तो दो एलसीएम पच्चीस माइनस पांच यानी बीस बटा दो, दो से काट देंगे दसामन में, तो इस हिसाब से दस दूसरी संख्या आ जाएगी। दस दूसरी संख्या आ गई। अब तीसरी संख्या निकाल लेंगे। तीसरी संख्या कैसे निकालेंगे भाई मेरे, ए प्लस डी है तो पच्चीस बटा दो प्लस डी का मान है पांच बटा दो, दो एलसीएम आ गया, पच्चीस प्लस पांच तो हो गया तीस बटा दो यानी पंद्रह, तो इसका मतलब हो गया पंद्रह, यहाँ पर तीसरी संख्या आ गई। इस हिसाब से अगला लिखेंगे तो पच्चीस बटा दो प्लस तीन गुणा डी, डी का मान है पांच बटा दो यानी पच्चीस बटा दो प्लस पांच दिया पंद्रह बटा दो और दो एलसीएम आ गया तो पच्चीस पंद्रह जोड़ लेंगे, बीस दस तीस दस चालीस, चालीस बटा दो, दो से कट जाएगा बीस बार में, यानी बीस आ गया यहाँ पर आपके लिए आंसर। तो आपके लिए चारों संख्या यहाँ पर देखिए निकाल के दिखा, दिखा दी हमने, जो कि समांतर श्रेणी में है, जो कि रिलेशन के अनुसार यहाँ पर सब चीजें हो चुकी हैं। तो आपके लिए दूसरा प्रश्न यहाँ पर खत्म हुआ और अब बात करेंगे यहाँ पर तीसरे प्रश्न की। तीसरा प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, तीसरा और चौथा और एक्सरसाइज खत्म।
तो यहाँ पर आपके लिए तीसरा प्रश्न कराएंगे। देखिए देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर आपके लिए तीसरा प्रश्न है। तीसरा प्रश्न इंपॉर्टेंट है, लिखा है तीन संख्या समांतर श्रेणी में है। तो तीन संख्या हम समांतर श्रेणी में मान लेते हैं, कौन कौन सी मानेंगे? A minus D, A, A plus D, ये मान लिया मैंने, ठीक है। तीन संख्या मान ली है समांतर श्रेणी में है और इन संख्याओं का योग 21 है, यानी इनका सम जो है वो इक्कीस, इक्कीस है। तो a minus D plus A plus A plus D बराबर में 21, ये हो गया। तीनों संख्याओं का सम कर दिया तो आप देखिए डी है, डी है, डी से डी कट गया, ए ए ए यानी तीन ए बराबर इक्कीस, तो ए बराबर हो जाएगा इक्कीस बटा तीन। तीन से इसको काट देंगे, तीन एक कम तीन, तीन सत्ते इक्कीस, यानी ए का मान आ गया सात। अगर ए का मान सात आ गया है तो इस हिसाब से एक रिलेशन भी दिया गया है। क्या दिया गया रिलेशन भाई साहब? लिखा है पहली तथा तीसरी संख्या का गुणनफल दूसरी संख्या के मान से छह अधिक है। पहली और तीसरी संख्या का गुणनफल, पहली ये है और तीसरी ये है ए प्लस डी, इनकी संख्या का गुणनफल जो है वो दूसरी संख्या के मान से छह अधिक है। दूसरी संख्या हमारे पास है ए, उससे छह अधिक है, छह अधिक हो गया। अब यहां पर ए का मान डाल देते हैं, ए का मान है सात, तो मैंने लिखा सात माइनस डी, और यहां भी लिखा मैंने ए का मान है सात, सात प्लस डी बराबर में ए प्लस छह। क्लियर है? अब इस हिसाब से यहां पर आप देखिए ए का मान यहां भी डाल देंगे, कितना है हमारे पास सात है, सात भी रख दिया। ए माइनस बी ये हो गया और ए प्लस बी ये हो गया, तो क्या होता है A square minus B square, यानी सात का वर्ग माइनस डी का वर्ग बराबर में सात छह तेरह। तो इस हिसाब से यहां पर हो गया सात सत्ते उनचास माइनस डी स्क्वायर बराबर में तेरह, तो डी स्क्वायर बराबर हो जाएगा उनचास माइनस तेरह। तो इस हिसाब से डी स्क्वायर बराबर ये उनचास में से तेरह, नौ में से तीन गया छह और चार में से एक गया तीन, यानी डी स्क्वायर बराबर हो गया छत्तीस और डी का मान आ गया रूट के अंदर थर्टी सिक्स, यानी डी का मान आ गया छह। ये डी का मान छह हो गया है। इस हिसाब से इसके पद जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, लिखा ए, ए का मान हमारे पास है भाई साहब कितना सात, तो सात माइनस डी, डी का मान है छह, सात माइनस छह। अगला है ए का मान सात, फिर है ए प्लस डी यानी सात प्लस छह, तो सात में छह गया एक, सात, सात और छह यहाँ पर तेरह। तो ये आ गया, तीनों संख्या यहाँ पर आपके लिए निकल के आ गई हैं, यही हमारा आंसर हो जाएगा। बात समझ रहे बेटा? तो इस हिसाब से ये सवाल हो गया। अब दीर्घवृत्तीय प्रश्न में एक सवाल है, वो भी करवा देते हैं, फिर आपके लिए एक्सरसाइज समाप्त हो जाएगी। तो चौथा प्रश्न इसका लास्ट प्रश्न होगा एक्सरसाइज का। चौथा प्रश्न क्या है? लिखा है किसी समांतर श्रेणी की तीन संख्याओं का योग बारह है, उनकी तृतीय घातों का योग दो सौ अट्ठाईस है, तो इन संख्याओं को ज्ञात कीजिए। यह सवाल है आपका। तो सबसे पहले हम तीन संख्या मान लेते हैं, A minus D, A, A plus D, ये तीन संख्या हमने मान ली है। इनका योग बारह है, इसका मतलब A minus D plus A plus A plus D बराबर में बारह, तो डी से डी कैंसिल हो जाएगा, तीन ए बराबर में आ जाएगा बारह, और इस हिसाब से ए बराबर हो जाएगा बारह बटे तीन, तीन चक्कू बारह, यानी ए का मान आ गया चार, ए का मान चार आ गया। अगर ए का मान चार आ गया, उनका कहा है उनकी तृतीय घातों का योग दो सौ अठासी है, यानी सबका योग दो सौ अठासी का दिया है, तो इसका मतलब हुआ ए माइनस डी का cube plus A cube plus A plus D का क्यूब बराबर में इसका जो मान है वो है दो सौ अठासी। ये है तृतीय घातों का योग, तृतीय घातों का योग जो है वो दो सौ अठासी है, तो इन संख्याओं को ज्ञात कीजिए, तीन घातें हैं इसमें। अब यहां पर आपके लिए ए का मान डाल देना है, ए का मान है चार, तो मैंने लिखा चार माइनस डी का क्यूब प्लस चार का क्यूब प्लस, यहां भी देखिए आप, यहां हो जाएगा आपके लिए चार प्लस डी का क्यूब बराबर दो सौ अट्ठासी, ये है। अब a माइनस बी का क्यूब खोलना पड़ेगा हमें, a माइनस बी का क्यूब कितना होता है, तो हम आपके लिए बताते हैं यहाँ पर a माइनस बी का क्यूब। देखिए a माइनस बी का क्यूब होता है a cube minus B cube minus three A square B plus three B square A, इसको हमें खोल देना है। ए क्यूब यानी ए क्यूब का मतलब हुआ भाई साहब यहां पर चार का क्यूब, बी क्यूब माइनस का बी क्यूब मतलब डी का क्यूब, डी क्यूब, और माइनस का three A square B, three into A square यानी चार का स्क्वायर इंटू बी, बी का मान हमारे पास डी, और plus three into B square यानी D square into A, A का मान है चार, ये हो गया, ये एक बार में हुआ, प्लस चार चक्के सोलह चक्के चौसठ, ये हो गया, प्लस इसका भी ये प्लस में खोलेंगे, जब प्लस में खोलेंगे यहां पर तो आपके लिए यहां पर पूरा पूरा प्लस का रहता है, इस हिसाब से a प्लस बी का क्यूब तो ये होगा आपके लिए A cube plus B cube plus three A square B plus three B square A, ये होता है। प्लस में हो जाएगा, ये माइनस में थे सभी टर्म प्लस में हो जाएंगे, तो हमने प्लस में लिख दिया चार का क्यूब प्लस का डी का क्यूब माइनस नहीं प्लस तीन चार स्क्वायर इंटू डी और plus three D square into four, ये आ गया। अब देखिए इसमें कौन कौन सी टर्म कटने वाली है, कौन कौन सी टर्म कटने वाली है, देखिए ध्यान से, माइनस का तीन ये वाला है माइनस का तीन में, और ये है प्लस में थ्री फोर स्क्वायर डी, तो ये कट जाएगा। ऐसे ही थ्री डी स्क्वायर फोर ये प्लस में, ये तो जुड़ जाएंगे। इस हिसाब से माइनस डी का क्यूब है, ये प्लस का डी क्यूब है, ये इससे कट जाएगा। और चार का क्यूब ये है और चार का ही क्यूब ये है, प्लस में है, दो, दो गुना हो जाएगा इनका, two into four cube, two times हो गया। और हमें दिख रहा है यहाँ पर सिक्सटी फोर ये है और आपके लिए थ्री डी स्क्वायर फोर ये है, थ्री डी स्क्वायर फोर ये टू टाइम्स हो जाएगा, प्लस का two times of three D square four ये हो जाएगा। और यहाँ पर आपके लिए चौंसठ भी है तो उसको भी लिख ले रहे हैं, और इस हिसाब से बराबर में दो सौ अट्ठासी ये बचा। अब क्या करेंगे, अब ये दो गुणा चार का क्यूब करेंगे, चार चक्के सोलह चक्के चौसठ हो गया, प्लस में यहाँ पर गुणा करा देंगे, देखिए दो चक्के आठ, आठ तीन चौबीस, चौबीस डी स्क्वायर और प्लस का सिक्सटी फोर और बराबर में दो सौ अट्ठासी, ये हो गया। तो ये दो सौ गुणा कराएं, दो चक्के आठ, दो चक्के बारह, एक सौ अट्ठाईस प्लस का चौबीस डी स्क्वायर बराबर में एक दो सौ अट्ठासी माइनस चौसठ, दो सौ अट्ठासी में से चौसठ घटा लेंगे तो आठ में से चार गया चार, आठ में से छह गया दो, और ये बचा आपके लिए दो, दो सौ चौबीस। यानी इसका मतलब हुआ यहां पर यह आ गया आपके लिए एक सौ अट्ठाईस प्लस चौबीस डी स्क्वायर बराबर में दो सौ चौबीस, यह हो गया। अब आगे यहां पर सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिए। देखिए अब यहां पर आगे की कैलकुलेशन को कंटिन्यू करते हैं। लिखा है एक सौ अट्ठाईस प्लस चौबीस डी स्क्वायर इक्वल टू दो सौ चौबीस, ये है। तो हम यहाँ पर इसको भी सॉल्व करते हैं। चौबीस डी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर माइनस का वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, तो चौबीस डी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा दो सौ चौबीस माइनस एक सौ अट्ठाईस। तो यहाँ पर हो जाएगा आपके लिए चौदह में से आठ गया छः, एक बचा ग्यारह, ग्यारह में से दो गया नौ, नाइन्टी सिक्स। तो डी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा नाइन्टी सिक्स बटे में चौबीस और मुझे लगता है चार से करा देनी चाहिए, चार से कट जाएगा पूरा पूरा, क्योंकि चौबीस की गुणा जब हम चार से कराएंगे, चार चौके सोलह का छः, हासिल लगाए चार दुनिया आठ, एक नौ, नाइन्टी सिक्स खत्म। तो डी स्क्वायर बराबर आ गया चार और डी बराबर हो गया रूट के अंदर चार, यानी डी इसका वर्गमूल चार का होता है भाई दो, तो डी का मान आ गया दो। इस हिसाब से अगर डी का मान दो आ गया है तो संख्याएं ज्ञात कर लेंगे, बिल्कुल ज्ञात कर लेंगे। देखिए ए माइनस डी होता है, ए का मान हमारे पास यहां पर इस हिसाब से जो सम था बारह था, तो ए का मान हमारे पास आया था यहाँ पर चार, ए का मान चार था तो चार रख दिया मैंने, चार और माइनस डी का मान आया दो, तो चार माइनस दो, दो आ गया, ये पहला पद आ गया। इस हिसाब से अगला ए होता है, ए का मान यहाँ पर चार ही था, वो भी दूसरी संख्या हो गई, और ए प्लस डी यानी तीसरी संख्या होगी ए प्लस डी, यानी ए का मान है हमारे पास चार प्लस डी का मान है दो, यानी छह। देखिए यहाँ पर तीनों संख्याएं आ चुकी हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज शुरू की थी बेटा, और यहाँ पर हमने ये एक्सरसाइज देखो फिनिश भी कर दी। तो यहाँ पर आपके लिए जो भी चार प्रश्न थे बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, बहुत ही कहने का मतलब है एग्जाम में आने वाले प्रश्न हैं ये, और आप इस तरीके से यहाँ पर प्रश्नों को करते रहेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और इसी तरीके से आप वीडियो को देखते रहेंगे। अब हम जो है आपके लिए जब अगली वीडियो में मिलेंगे तो हम आपके लिए नई एक्सरसाइज लेकर के मिलेंगे। तब तक के लिए आप इतना ही बहुत ही अच्छे तरीके से सवालों को करिए और रोक रोक के करिए आराम से। आपने कर लिया उसके बाद उसको देख रहे हैं। Thank you for watching this video.